Hey guys, welcome you all in my YouTube channel. आज के इस YouTube video में हम जानेंगे कि आगे बढ़ने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि आप प्लीज़ लाल सब्सक्राइब का बटन प्रेस कर दें और हमारे चैनल home beauty parlour को सब्सक्राइब कर लें। और आपको अनइवन टोन अगर अच्छा नहीं लगता है और आप उससे निजात पाना चाहते हैं तो आपको इस्तेमाल करना है बेसन का और दही का। बेसन और दही का एक पेस्ट बना लें। आप एक बाउल में बेसन लीजिए और उसमें दही ऐड करें जब तक कि एक थिक पेस्ट ना बन जाए। अब उस पेस्ट को आप अपने स्किन पे अप्लाई करें और अप्लाई करके जब वो पेस्ट सूख जाता है तब उसे अच्छे से वॉश कर लें, क्योंकि बेसन के अंदर कुछ स्पेशल प्रॉपर्टी होती है, वो हमारे चेहरे पे मौजूद एक्सेस ऑयल डर्ट को हटाने का काम करता है, हमारी स्किन को बहुत ही सॉफ्ट करता है। और दही हमारी स्किन में मौजूद कोई भी बैक्टीरिया होता है या कोई भी पिंपल कॉजिंग एजेंट होता है तो उसे हटाने में बहुत ही हेल्पफुल होता है। आपको इस्तेमाल करना है पपाया का। आप एक कच्चा पपीता लीजिए और उसके अंदर का पल्प वाला हिस्सा यानी कि गूदेदार हिस्सा लीजिए और उसे निकाल कर आप अपने चेहरे पे अच्छे से मसाज करिए। आप 10 से 15 मिनट तक उसे मसाज करें और मसाज करने के बाद नॉर्मल पानी से अपने चेहरे को धो लें। पपाया का इस्तेमाल हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि पपाया के अंदर बहुत ही अच्छी ब्लीचिंग प्रॉपर्टी होती है, जिस वजह से आपके चेहरे में बहुत शाइन आती है और इसके अंदर स्किन लाइटनिंग प्रॉपर्टी होती है, जिस वजह से आप अपने चेहरे का अनइवन टोन हटा सकते हैं और आप एक अलग सी ब्राइटनेस ला सकते हैं। आपको इस्तेमाल करना है बेकिंग सोडे का। आप बेकिंग सोडा लीजिए और उसके अंदर वाटर ऐड कर लें। आप बेकिंग सोडा और वाटर की क्वांटिटी लिमिटेड रखें ताकि एक अच्छा सा पेस्ट बन सके और पेस्ट बनने के बाद आप उस पेस्ट को अपने फेस पे अप्लाई कर लें। अप्लाई करने के बाद आप उसे थोड़ी देर तक सेट होने दें। जैसे कि आप अच्छे से पेस्ट को लगा लें, उसे सेट होने दें और जब वो सेट हो जाए तो उसे स्लोली रब करें और रब करके 3 मिनट बाद उसे वॉश कर लें पानी की मदद से। बेकिंग सोडा का इस्तेमाल हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये बहुत ही हेल्पफुल होता है हमें एक गॉर्जियस स्किन देने के लिए। जिन भी लोगों के सेंसिटिव स्किन का इशू है वो बेकिंग सोडा का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि बेकिंग सोडा के अंदर इरिटेशन प्रॉपर्टी होती है, तो ज़रूरी नहीं है कि सब लोगों को बेकिंग सोडा पर्सनली सूट हो। आपको इस्तेमाल करना है रॉ मिल्क का, यानी कच्चे दूध का।
आप कच्चा दूध लीजिए और उसे अपने चेहरे पे अच्छे से मसाज करिए। आपको मसाज सर्कुलर मोशन में करनी है अपनी फिंगर्स की मदद से। अपनी उंगलियों की टिप से अच्छे से मसाज करें और अपने चेहरे के अंदर तक, यानी कि अपने स्किन के अंदर तक आप उस कच्चे दूध को पहुंचने दें ताकि वो आपके स्किन पोर्स के अंदर जाके आपकी डर्ट को हटा सकें और आपकी टोन को और भी ज़्यादा ब्राइट कर सकें। आपको इस्तेमाल करना है ऑरेंज का। आपको डायरेक्ट ऑरेंज का इस्तेमाल नहीं करना है। आपको टू टेबलस्पून ऑरेंज जूस लेना है और उसमें एक चुटकी टर्मरिक यानी कि हल्दी पाउडर को ऐड करना है। हल्दी पाउडर ऐड करने के बाद आप उसका
पेस्ट बना लें और अपने चेहरे पे अच्छे से अप्लाई करें।
अप्लाई करने के बाद आप उसे सेट होने दें और पाँच से दस मिनट बाद आप अपने चेहरे को अच्छे से वॉश कर लें। हम ऑरेंज जूस का इस्तेमाल इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा मात्रा में विटामिन सी मौजूद होता है, जो कि हेल्पफुल होता है नेचुरली लाइटनिंग स्किन टोन देने के लिए। ऑरेंज जूस के अंदर ब्लीचिंग प्रॉपर्टी होती है और टर्मरिक एक बहुत ही अच्छी एंटीसेप्टिक है, जो कि हमारे चेहरे में मौजूद डर्ट और कोई भी बैक्टीरिया को किल करने के लिए काम आती है।
टर्मरिक की वजह से पिंपल्स और एक्ने से भी हमें छुटकारा मिल जाता है।
हमें पूरी उम्मीद है कि आपको हमारा वीडियो ज़रूर पसंद आया है। आप हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें। अगर आपको कोई क्वेरी है या क्वेश्चन है तो उसे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर ड्रॉप करें। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ रेड सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम जल्द मिलेंगे एक नई ब्यूटी टिप लेके, सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। तब तक के लिए bye bye, take care, see you.